Hi guys, welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA second year में है, सोशियोलॉजी का सेकंड पेपर है बेटा। फर्स्ट पेपर पहले अपलोड कर रखा है 2022 में आने वाले क्वेश्चन। जी हाँ, आज हम इस वीडियो में देखेंगे 2022 में आने वाले प्रश्न। तो देखो, याद रखना इन क्वेश्चनों को, लगभग भाई 18 से 19 क्वेश्चन होंगे। इन क्वेश्चनों को याद करके आप 90% प्लस लेके आएंगे। मतलब कि आपको टॉप करना है बेटा, अब की टॉप करना है। टॉप कैसे करोगे मैं आपको बता रहा हूं, करने का तरीका होता है। वो तरीका क्या है बेटा, पहले तो हम देखो क्वेश्चन को वो करेंगे जो हमें याद है एग्जाम में, ठीक है। पेपर में पहले वो लिखेंगे जो हमें याद है, उसके बाद में जो याद नहीं है ना उसको भी लिख के आना, छोड़ के मत आना। मैं तुमसे कह रहा हूँ छोड़ के मत आना, उसी टॉपिक पे बना बना के लिख के आना, लेकिन लिख के जरूर आना है, कॉपी को पूरा भर के आना है, अच्छे नंबर मिलना है। तो बेटा कॉपी मान लो क्वेश्चन तुम्हें नहीं आता, उसको छोड़ के चले आए तो भी तो तुम्हें नंबर नहीं मिल रहे हैं। यदि आपने करके आ गए, उसको बना बना के लिख के आ गए, तो आपको उसमें से 10 नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें 3 नंबर तो मिलेंगे। यदि आप करके थोड़ी आए तो देखो मेहनत जरूर करनी है, लेकिन मेरा 90% का टारगेट ये रहेगा कि जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूं ये आपके एग्जाम में 90% फंसेंगे, मतलब 90% वही क्वेश्चन आएंगे जो बता रहा हूं। और एग्जाम से 2 दिन पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे, ठीक है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है, बताओ। और इससे कुछ ज्यादा ले सकते हो मुझसे, यही तो है ना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाकी इसके अलावा कुछ भी नहीं। और मैं university by university important question डाल दूंगा, मतलब हर यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग टाइप से बना दूंगा। ये यूपी के आल यूनिवर्सिटी, उत्तराखंड के और बिहार के यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है बेटा। तो आप टिक लगा लीजिए अपने नोट्स, गेस पेपर, बुक, जो भी आपसे पढ़ाई कर रहे हैं, आप अपने गेस पेपर पर टिक लगा लो, नोट्स पे या सीरीज जो भी लेके आए मार्केट से खरीद कर, आप उस पर टिक लगा लो और उससे तैयारी करो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसी पर टिक लगा के भाई तैयार करो ये, या फिर हम इन सारे क्वेश्चनों के वीडियो प्रोवाइड करा देंगे यूट्यूब पर, साथ ही साथ हम नोट्स भी आपको प्रोवाइड करा देंगे, नोट्स भी डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना। देखो यहाँ है पेपर, सेकंड पेपर का नाम है social change and social control, ठीक है, समझ रहे हो। देखो समाज को चेंज करना और समाज को हम कैसे प्रकार से कंट्रोल कर सकते हैं, ये अब देखना है। अब देखो यहां बात करने वाले हैं हम, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है सामाजिक परिवर्तन, जिसे हम चेंज कह सकते हैं, ठीक है, सामाजिक परिवर्तन, ठीक है, और सामाजिक कंट्रोल, मतलब कि किस प्रकार से उसे रोकथाम, सामाजिक रोकथाम इस प्रकार से कह सकते हैं। तो यहां देखो बोला गया है कि सामाजिक परिवर्तन क्या है, सोशल चेंज क्या होता है, इसके कारक क्या है, इसके कारण क्या है, मतलब कारक को कारण कहेंगे, मतलब किस कारण से ये सोशल चेंजिंग हो रही है, ठीक है, और उनको लक्षण क्या देखने को मिल रहा है सोशल चेंजिंग में। अब जब हम सोशल चेंजिंग के कारक की बात करेंगे तो एक होता है जैविक कारक, ठीक है, जैविकीय कारक जिसे बोलते हैं, एक होता है आर्थिक कारक, एक होता है औद्योगिक कारक, एक होता है सांस्कृतिक कारक, उनकी विशेषताएं। ये जो चार कारक दे रखे हैं, इन चारों को पढ़ लेना अच्छी तरीके से, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, मोस्ट इंपोर्टेंट, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान देखो, यह कह रहा है सामाजिक परिवर्तन के जनसंख्यात्मक और जैविक सिद्धांत की व्याख्या करो। मोस्ट इंपोर्टेंट, टिक लगा लो बेटा यहां से तक, सामाजिक परिवर्तन के जनसंख्यात्मक और जैविक सिद्धांतों की व्याख्या करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामाजिक परिवर्तन का उद विकास का सिद्धांत क्या है, उद विकास का सिद्धांत याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट। और इनके प्रसार क्या होते हैं, ये प्रसार क्या होता है, ठीक है, किसका प्रसार, इसी का। और प्रसारवाद सिद्धांत भी आपको याद करना है, किसका, सामाजिक परिवर्तन का प्रसारवाद सिद्धांत। और विकासवाद, देखो उद विकासवाद, प्रसारवाद सिद्धांत और प्रसार क्या होते हैं वो आप याद करेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाओ बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो यह है कार्ल मार्क्स के सामाजिक परिवर्तन सिद्धांत। तो सामाजिक परिवर्तन सिद्धांत को याद कर लेना, जिसमें एक आपसे एक कथन पूछेगा कि पूंजीवाद स्वयं अपनी कब्र खोदता है। इस प्रकार से पूछेगा कि पूंजीवाद अपनी स्वयं कब्र खोदता है, इस कथन का अर्थ स्पष्ट करो। तो आप सामाजिक वाद परिवर्तन को ही इसमें पूरा लिख देंगे, वही आंसर होगा, और उनकी विशेषताओं को लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, औद्योगिकरण क्या है, उसके प्रभाव को बताओ। देखो औद्योगिकरण क्या है, उसके प्रभाव को बताओ, इस प्रकार से पूछेगा। या नवीनीकरण क्या है, उनकी विशेषता बताओ। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा आपके पेपर में, आपको कोई फील करने वाला नहीं है। मैं जो बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को रिपीट कर लो, याद कर लो, रट लो, कुछ भी करना है। आधुनिकीकरण की परिभाषा और उनके करो, उनके कर, उनके लक्षण के बारे में याद कर लेंगे। तो आधुनिकीकरण क्या होता है उसको देखेंगे, और संस्कृतिकरण क्या होता है, संस्कृतिकरण को भी हम याद करेंगे। यह है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बेटा। उसके बाद है सामाजिक नियंत्रण क्या होता है, उनके महत्व, उपयोगिता, उनके प्रकार को देखेंगे। सामाजिक नियंत्रण, महत्व, उनकी प्रतियोगिताओं के बारे में, उनकी उपयोगिता और प्रकार के बारे में देख लेंगे। साथ ही साथ उनके सिद्धांत को याद करेंगे और उसके बाद में देखेंगे औपचारिक क्या होता है बेटा। औपचारिक सामाजिक नियंत्रण, औपचारिक और अनौपचारिक साधन विशेषता के बारे में देखेंगे, मतलब औपचारिक और अनौपचारिक जो साधन होते हैं उनकी विशेषता के बारे में याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिवार और सामाजिक नियंत्रण में संबंध, मतलब कि परिवार और सामाजिक नियंत्रण में परिवर्तन जो संबंध है वो क्या होता है, मतलब परिवार क्या होता है और सामाजिक नियंत्रण क्या होता है, उनमें आपको संबंध बता देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बस यही क्वेश्चन है, इसके अलावा कुछ और नहीं है, देख लो ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रचार का या प्रचार की अवधारणा क्या होती है, प्रचार का अवधारणा या प्रचार की अवधारणा क्या होती है उसके बारे में याद करेंगे, ठीक है। जनमत का अर्थ क्या होता है, जनमत का अर्थ के बारे में, उनके महत्व, उनकी विशेषताओं के बारे में देखेंगे। जनमत की परिभाषा देखेंगे, उनके महत्व, उनकी विशेषता, ठीक है, क्या होती है। शिक्षा किसे कहते हैं, तो शिक्षा के उद्देश्य क्या है, शिक्षा कितने प्रकार की होती है, उनकी क्या भूमिका है, वो देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ कह रहा है राज्य क्या होता है, देखो राज्य क्या होता है और राज्य के तत्व क्या होते हैं, राज्य के तत्व, ठीक है, और राज्य की विशेषता के बारे में हम याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है धर्म क्या है, धर्म की परिभाषा याद करेंगे और उनकी विशेषताओं को देख लेंगे कि धर्म क्या होता है, ठीक है। यहाँ कह रहा है सूचना प्रौद्योगिकी और उनकी विशेषता, मतलब सूचना प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं और उनकी विशेषताओं को याद, मतलब लिखो, वर्णन करो, इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा। सूचना प्रौद्योगिकी क्या है, उसकी विशेषता बताओ, तो आप इस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है। याद कर लो इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से, इसके आंसर को अच्छे तरीके से लिख लेना है, याद अपने टिक लगा लो नोट्स बुक में, ये क्वेश्चन याद करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना 2022 के एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वंशानुक्रम का सिद्धांत क्या है, वंशानुक्रम का सिद्धांत भी आपको याद कर लेना है।
ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन जो आपके सोशोलॉजी के सेकंड पेपर में थे। तो दोस्तों अब हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, जिसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आएंगे बहुत सारे, और इन क्वेश्चनों की वीडियो भी प्रोवाइड कराएंगे आप सभी को। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video. Tata.